What is up, what is up guys, welcome to the channel. मेरा नाम है शिवम एंड मार्केट की हालत देख लेते हैं गाइस। तो मार्केट में आप लोगों ने नोटिस किया होगा कुछ चीज़ें हैं, सैंड हो गया या ये सब कॉइन्स हो गए जो थोड़े से कंपैरेटिवली छोटे साइज़ के कॉइन है, वहाँ पे थोड़ा कैपिटल फ्लो हमें आता हुआ दिखाई दिया है। बिटकॉइन की पहले बात कर लेते हैं, फिर मार्केट का देख लेंगे गाइस। मैंने आप लोगों को मेंशन किया ही था। तो करंटली अगर आप यहाँ देखो तो अपने पास यहाँ पे सपोर्ट में जो ब्लू वाला है वो 200 एम ए है। In in a one hour chart, usually bitcoin में वन आवर चार्ट देखना is not a good idea, but मैं आपको जस्ट जनरल आइडिया, आइडिया दे देता हूँ। हमारी जो छोटा हमारे पास एम ए है 20, वहाँ से हमें थोड़ा सा इनिशियल पुश बैक देखने को मिला है। पर अभी भी आप यहाँ पे देखो तो ये जो, ये भी जो विक बन रहा है वो हमारा जो ट्रेंड लाइन है, मैं काफ़ी टाइम से आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, उसके आसपास बनता आ रहा है। अ, अप्रॉक्सीमेटली देखो हमें जो है यहाँ पे भी एक रेजिस्टेंस एरिया है 49,200 के आसपास भी एक रेजिस्टेंस एरिया है 49,200 से 49,700-800 के आसपास। पर मेन है ये 50,000 वाला। आ, अगर जब तक वो कवर करके हम पुश नहीं करेंगे आगे तब तक मज़ा नहीं आएगा ज़िंदगी में। बट हाउएवर अभी तक देखा जाए तो ये ट्रेंड लाइन फॉलो हो रही है, मतलब ओवरऑल जो बिटकॉइन है वो बेसिकली बुलिश में ही चल रहा है, क्योंकि आप देखो तो राइट। तो let's see, let's see how things pan out market में। As I said volume still I don't feel कि वॉल्यूम बहुत कंफर्टेबल है, तो देखते हैं आने वाले कुछ दिनों में बिटकॉइन कैसा होता है। हालांकि मैंने पर्सनली एक, अ, अभी this is not a trading call, but मैंने पर्सनली एक लॉन्ग लिया है यहाँ से, तो let's see how, how that pans out and वो कैसा काम करता है। Moving on to guys news, news में हम बात कर लेते हैं यूके रेगुलेटर। तो अभी ये थोड़ा थोड़ा बेटर न्यूज़ आना स्टार्ट हुआ है। यूके रेगुलेटर जो एफसीए है उन्होंने बोला कि बाइनेंस ने उनके जून के जो रिक्वायरमेंट्स थे कि वेबसाइट पे नोटिस दिखाओ और ये सब करो, वो सब उन्होंने कर दिए हैं। हालांकि ये सब करने के बाद भी उन्होंने बोला है कि बाइनेंस यहाँ पे इन्वेस्टमेंट एडवाइस वगैरह दे सकता है, पर बाइनेंस यूके के रेजिडेंट्स को अभी cryptocurrency की कोई भी सर्विसेज नहीं दे सकता जब तक वो यहाँ पे जो म-, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग लॉ है, टेररिस्ट फाइनेंसिंग है, ट्रांसफ़र ऑफ फंड्स है, इसके जो रेगुलेशंस हैं उनके 2017 वाले, उनके रेगुलेशंस के साथ यहाँ पे प्रोविजंस उनको नहीं मिलती तब तक। तो ये भी अगर उन्होंने वो कर लिया है तो मैंने जैसे आप लोगों को पहले बताया था बाइनेंस ये भी कर लेगा, चीज़ें शायद थोड़ी स्लो हो जाएं बट बाइनेंस ये भी कर लेगा, इतना कोई प्रॉब्लम बाइनेंस को नहीं आएगा। हर कंट्री के हिसाब से आपने नोटिस किया ही होगा वो अलग-अलग लोगों को हायर कर रहे हैं जो लॉ में थे, जो बेसिकली टैक्स लॉ में थे, एंड उनको लीडरशिप पोजीशंस पे हायर कर रहे हैं। यही सब पोजीशन, यही सब रीजंस की वजह से यहाँ पे उनको हायर किया जा रहा है गाइस। नेक्स्ट गाइस बात कर लेते हैं हम एसेट मैनेजर्स वाली और उसके बिटकॉइन का क्या हालत चल रहा है, एंड उसके बाद हम फिर एनएफटी वाला न्यूज़ देखेंगे। तो जहाँ तक बात है गाइस यार बिटकॉइन की क्या हालत चल रही है, बहुत एक, अ, अच्छी चीज़ है। हम लोग एक्चुअली क्या करते हैं, हम लोग रिटेल वाले बोलते हैं कि बिटकॉइन ऊपर जाना चाहिए, पर हम बिट, हम डिप आता है तो जो ऑल्ट कॉइन्स है वो बाय करते हैं, ना कि बिटकॉइन बाय करते हैं। और हम चाहते हैं कि बिटकॉइन ऊपर जाए, तो अगर आप चाहते हो बिटकॉइन ऊपर जाए तो बिटकॉइन बाय भी करना पड़ता है, राइट। तो हम लोगों की बजाय ये एसेट मैनेजर्स यहाँ पे आके चुपचाप हमसे छीन के बिटकॉइन ले जाते हैं। तो आप नोटिस करो 1.2 मिलियन बिटकॉइन एसेट मैनेजर्स और ये कंपनीज ने रख लिया है अपने पास। 57 बिलियन डॉलर्स का बिटकॉइन उन्होंने चुरा लिया है आप सब लोगों से, सबको बुद्धू बना के, हम जैसे लोगों को बुद्धू बना के कि मार्केट क्रैश हो रही है, बिटकॉइन जीरो जाएगा, बिटकॉइन 10,000 जाएगा करके हम लोगों ने सबने, एंड बाय हम लोग, मैं नहीं हूँ उस हम लोग में बाय द वे, लोगों ने पैनिक करके ज़रूर बेच दिया और यहाँ पे इन लोगों ने वहाँ पे इकट्ठा कर लिया। तो Grayscale Bitcoin Trust more than 3% of bitcoin supply, managing 654,000 bitcoin, 6 lakh bitcoin इनके पास हैं, 48,000 बिटकॉइन इनके पास है। आप नोटिस करो कि यहाँ पे अगर आप माइक्रो स्ट्रैटेजी और वो सब भी ले लो, ये सब लोग कितने कितने बिटकॉइन लेके बैठे हैं और ये लोग धड़ाधड़ धड़ाधड़ खरीदते हैं। और किससे खरीदते हैं? जो लोग बेच रहे हैं। बेच कौन रहा है? आप, आप ही बताओ, रिटेल वाले बेच रहे हैं ना। तो यहाँ पे फिर ये लोग इकट्ठे करे जा रहे हैं बस, ठीक है। तो बिटकॉइन का नैरेटिव बहुत ही स्ट्रांग है मेरे हिसाब से। Bitcoin has potential in the future, Bitcoin is going to be a hedge बहुत सारे इन लोगों के लिए अगेंस्ट इन्फ्लेशन। तो डेफिनेटली बिटकॉइन की तरफ अपनी जो है नज़रें गड़ा के खुली रखना। नेक्स्ट गाइस, Facebook से निकल कर एक आई है न्यूज़। Facebook के एग्जीक्यूटिव ने बोला है when you have a good crypto wallet like Novi will be, मतलब जो Facebook वालों का वॉलेट है, you have to think about how to help customer consumers support NFTs. Now ये बहुत ही एक बड़ी न्यूज़ है, ये उसने ऐसी स्टेटमेंट में दे दिया, but then this makes a difference, क्योंकि यहाँ पे अगर वो वॉलेट एनएफटी सपोर्ट दे देता है तो आप Facebook का आउटरीच देख सकते हो। अगर वो आज एनएफटी सपोर्ट की बात कर रहे हैं तो कल क्यों ना Facebook अपने ही प्लेटफॉर्म पे किसी तरह के NFTs लॉन्च करे, लोगों के स्टेटस एनएफटी बन जाएं, क्या क्या नहीं एनएफटी बन सकता। Facebook पे कितना डेटा है Facebook वालों के पास, कितनी हर चीज़ Facebook वालों के पास अवेलेबल है, अनलिमिटेड पैसा इनके पास अवेलेबल है। तो let's see, Marcus said that Novi crypto wallet is now ready to launch after a couple of years of development. तो आप नोटिस करो Facebook क्रिप्टो में आ रहा है, Facebook क्रिप्टो में आ रहा है, 2 साल से ऊपर हो गया है उनके पास, यहाँ पे वो डेवलपमेंट में है, 2 साल से वो क्रिप्टो में आ रहे हैं, ना कि आज। तो ये, ये छोटी छोटी चीज़ें हमें, मैं आप लोगों को बार बार बोलता हूँ कि ये जो हेज फंड्स हैं या जो इंस्टीट्यूशंस हैं जो धड़ से खरीद लेते हैं, वो आज नहीं सोच रहे थे, वो 6-7 महीने से सोच रहे थे और 6-6 महीना पहले वो यहाँ से स्टेटमेंट दे रहे थे बिटकॉइन बकवास है, और 6 महीने और दो ती, दो ती, अपने स्टेटमेंट देने के 2 या 3 महीने बाद वो खरीद लेते हैं। पर ये प्लानिंग इंस्टीट्यूशनल और कंपनी लेवल में सालों और महीनों के हिसाब से होती है, 3 क्वार्टर बाद हम ये करेंगे। तो ऐसा आपको लगता है कि उनका 3 क्वार्टर बाद सितंबर में कुछ खरीद, बिटकॉइन खरीदने का प्लान है और वो लोग जुलाई में बोले बिटकॉइन बकवास है? एक महीने में ऐसे काया पलट नहीं हो जाती है ऐसी कंपनीज की। ये सारा प्लान्ड होता है, ये सब बुद्धू बनाने के लिए होता है हम लोगों को।
थोड़ा सा ध्यान रखना है इसमें। बडवाइज़र ने गाइज एक लाख बीस हज़ार डॉलर यहाँ पे एक फ़ैन आर्ट है, अभी वो फ़ैन आर्ट क्या है आप गूगल करोगे आपको पता लग जाएगा। मैं चैनल पे अभी दिखाना नहीं चाहता हूँ, नहीं तो चैनल मेरा बंद कर दिया जाएगा। और बियर डॉट ईथ डोमेन इन्होंने यहाँ पे ख़रीद लिया है। नाउ बडवाइज़र को वेलकम कर रहे हैं लोग, वैसे तो Twitter पे बडवाइज़र ने यहाँ रॉकेट इमोजी डाला था टू द मून वाला। तो पॉइंट ऐसा है कि ये बियर डॉट ईथ डोमेन बडवाइज़र ने ले लिया, बट ये अभी लोगों को पता लग गया ये कंपनीज को ये मार्केटिंग स्टंट्स है सबके लिए, क्योंकि बियर डॉट ईथ की अगर हम बात करें तो ये पूरा का पूरा जो भी है इनको यहाँ पे एक लाख डॉलर यहाँ पे देने पड़े। अगर हम वीज़ा की बात करें, आपको पता है वीज़ा ने क्रिप्टो पंक लिया है एक लाख डॉलर के आसपास का, राइट। तो इनके मार्केटिंग बजट होते हैं बिलियंस ऑफ डॉलर्स के। नॉर्मली जब ये कोई कैंपेन रन करते हैं तो दस मतलब मिलियन मिलियन, दो मिलियन, दस मिलियन ऐसे कैंपेन इनके मिनिमम कैंपेन्स लॉन्च होते हैं एडवर्टाइजिंग के। तो this is very cheap marketing for them. तो हमको अभी यहाँ से पता नहीं है कि इनका प्लान क्या है, but I, I guess domain लिया है तो फ़र्क पड़ सकता है, because they could definitely plan something very interesting यहाँ पे। पर हमको कंफर्म पता नहीं है कि ये इनका प्लान था या सिर्फ एक मार्केटिंग का वो था, तरीका था कि हम ये ले लेते हैं और हमारा पूरे मार्केट में नाम ही हो जाएगा। जैसे वीज़ा वालों का हर तरफ नाम हो गया है, बहुत पॉपुलर हो गया, लोगों को लग रहा है वीज़ा ये वीज़ा वो। हालांकि वीज़ा भी आ ही रहा है, वीज़ा ने तो बहुत पहले ही अनाउंस कर दिया वो क्रिप्टो में आ रहे हैं, but still it is a very easy and simple marketing campaign, right. Chill में मार्केटिंग कर लो, कुछ नहीं, एक डोमेन खरीद लो, लोग अपने आप हाइप बना देंगे और डाल देंगे। तो हमको भी पता नहीं है क्या सिचुएशन है, तो थोड़ा सा हमें यहाँ पे देख के चलना है, एकदम आप ऐसे हफड़ा तफड़ी में आके डिसीजंस यहाँ पे नहीं लेने हैं। इसके अलावा गाइस बाकी की मार्केट के अगर देखा जाए तो ठीक है, मतलब हेल्दी पुल बैक्स होते हैं एज लॉन्ग एज हम लोग जो है ट्रेंड लाइन मेंटेन कर रहे हैं, ठीक है। अभी आप यहाँ पे देखो, यहाँ से हमें यहाँ पे हैमर तो नहीं बोलूँगा ऑलमोस्ट, बट यहाँ से हमें थोड़ा सा स्टार वाला फॉर्मेशन दिख रहा है। However this is exactly around the trend line, uh, जो मैं आपको बोल रहा हूँ। अभी मोस्टली मेरी एंट्री नहीं हुई है यहाँ पे, इसका मतलब मेरा ओपन होगा ट्रेड। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमें यहाँ पे देखना है कि हम मार्केट के हिसाब से चल रहे हैं, चीज़ों के हिसाब से चल रहे हैं, नहीं चल रहे हैं, क्या कर रहे हैं। या मेरी एंट्री यहाँ पे मुझे नहीं मिली है, लेट्स सी। हाउएवर अगर मैं अभी इसके बाद बात करूँ मार्केट में बाकी के ऑल्ट्स की गाइस, वहाँ पे थोड़ा थोड़ा हमें यहाँ पे पुल बैक दोबारा देखने को मिला है, audio 2.53 and on and on. So there is lot I think that can be done still. अगर मार्केट ऊपर जाती है तो there is a lot of potential, जैसा कि मैंने कल मेंशन किया था। और डिप आया तो हमारे पास फंड्स जो है रेडी होने चाहिए, एंड हमारे पास फंड्स रेडी हैं गाइस। तो we'll go through with that dip buy also. तो देखते हैं कैसे चीज़ें आगे प्लान होती हैं, आगे पुश होती हैं। And that's it guys. And अगर आपको अपडेट्स नहीं मिल रहे, आप बोल रहे हो ये क्या ट्रेंड लाइन की बात कर रहा है, ये, ये क्या बोल रहा है, मैंने ये बताया था, ये नहीं बताया था, और ये सब चीज़ों की बात कर रहा है, तो बहुत सिंपल सी चीज़ है।
आपको क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम चैनल का, वो टेलीग्राम चैनल के लिंक से ज्वाइन करना है। At Shivam Chhuneja finance Telegram channel का नाम है, यूज़र नेम है। अगर बाय चांस आप वो लिंक से नहीं ज्वाइन कर पा रहे हो, जो बहुत सारे लोगों ने मुझे बोला है, तो टेलीग्राम पे सर्च करें, पर थर्टीन पॉइंट वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स हैं, ठीक है। पोस्ट्स मत देखना, पोस्ट सारे लोग सेम है, स्कैमर के पास ज़्यादा सब्सक्राइबर होते हैं नॉर्मली, ठीक है। और स्कैमर ने शायद ये ना डाला हो डिस्क्रिप्शन में, ये भी देख लेना ज़रा क्या है। एट shivam chhuneja फाइनेंस है, यूज़र नेम ज़रूर चेक कर लेना, और आपसे कभी पैसे नहीं मांगे जाएंगे। दैट्स इट गाइज, ये था आपके लिए आज का क्रिप्टो अपडेट। इसके अलावा मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा ऑडियो पे फंडामेंटल एनालिसिस, तो उसके लिए यहाँ पे बने रहें। मैं आप लोगों को मिलूंगा गाइज नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चाओ।